आप सबों का trlss classes में स्वागत है और इस वीडियो लेक्चर्स में जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं Inverse matrix के बारे में। तो चूँकि Inverse matrix निकालने में determinant का कंसेप्ट यूज यूज़फुल है, तो इसीलिए determinant के कॉन्सेप्ट्स को भी हम लोग यहाँ पर समझेंगे। तो हम लोग देखते हैं जो matrix और डिटर्मिनेंट्स। तो matrix का जो सिंबल होता है वो इस तरीके से कुछ होता है और ये दो पैरेलल लाइन देख सकते हैं, ये जो determinant का सिंबल है। तो matrix में क्या होता है कि दो, जैसे ये हमारा टू बाई टू एक एग्जांपल लिए, टू बाई टू ऑर्डर है क्योंकि दो रो और दो कॉलम्स हैं। तो हम लोग देख रहे हैं कि दो matrix को जब सम करते हैं तो रिजल्ट भी एक matrix ही आता है। यदि उसी तरीके से अगर दो matrix को आपस में सब्ट्रैक्ट करते हैं तो रिजल्ट भी हमारा क्या होता है, एक matrix के रूप में ही आता है। बाकी कंडीशंस जो है वो सेटिस्फाई होने चाहिए कि एडिशन और सब्ट्रैक्शन वगैरह में क्या-क्या कंडीशंस होते हैं वो सेटिस्फाई होने चाहिए। तो कहने का मतलब यदि दो matrix में मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है तो फिर दोनों को मल्टीप्लाई करने के बाद एक matrix ही आता है, तो ये ध्यान रखना है। तो उसी तरीके लेकिन determinant में क्या है कि determinant को जब हम लोग एक्सपेंड करते हैं तो वो एक सिंगल वैल्यू बन जाता है। जैसे ये दो determinant का लिखा हुआ है वन टू थ्री फोर और ये पैरेलल लाइन है, determinant का सिंबल है, और ये फोर वन सिक्स वन। तो इसको कैसे एक्सपेंड करेंगे, ये टू बाई टू ऑर्डर का determinant है। determinant जनरली जो स्क्वायर फॉर्मेट में matrix होते हैं उसी का निकालते हैं। तो अगर हम लोग देखें इसको टू बाई टू का तो एक्सपेंड कैसे करेंगे, ये जो वन इंटू फोर माने पहला जो डायगोनल के एलिमेंट्स हैं उसको मल्टीप्लाई करना है, फिर बीच में माइनस, फिर दूसरा जो डायगोनल के एलिमेंट है उसको मल्टीप्लाई करना है, मतलब one into four minus two into three plus उसी तरीके से ये अलग determinant है इसको एक्सपेंड करेंगे तो ये डायगोनल हमारा फोर इंटू वन फिर माइनस और ये हमारा सिक्स इंटू वन हो जाएगा। उसके बाद सिंप्लीफाई कर देंगे तो ये हमारा माइनस फोर हम लोग का आ जाएगा। तो ये समझ में आ गया। तो matrix का में सम एक matrix होता है लेकिन determinant एक सिंगल वैल्यू आता है। तो अब यहाँ समझो ऑर्डर का सेम ही है, नंबर जैसे ऑर्डर ऑफ matrix होता है number of rows into number of columns, और determinant का भी ऑर्डर जो है number of rows into number of columns ही होता है। तो हम लोग एक सिंपल समझते हैं, जैसे determinant को एग्जांपल्स के through find the determinant of a given matrix. जैसे एक matrix ए दिया हुआ है, इसका determinant निकालने बोला गया, तो determinant का सिंबल ये हो गया, मतलब वन टू थ्री फोर लिख दिए, फिर one into four minus two into three कर दिए तो four minus six minus two हो गया।
तो ये समझ में आ गया determinant of order two by two A into B, मतलब ये matrix दिया रहेगा, बोला जाएगा इसका determinant निकालिए, तो ऐसे लिखेंगे और simply A into D minus B into C करेंगे। थर्ड ऑर्डर जो है determinant का वो समझना जरूरी है। Determinant of order three by three matrix, जैसे ये हमारा थ्री बाय थ्री matrix है और इसका determinant निकालना है। तो हम लोग को सबसे पहले ये साइन समझना है। ए वन वन है मतलब इस एलिमेंट का position first row first column है, तो एलिमेंट का पोजीशन तो समझ में आ गया। तो ये जो कोफिशिएंट है वन वन, इसको सम करना, यदि सम जो है इवन नंबर आ जाए मतलब, तो उस केस में वहाँ पर साइन क्या होगा, प्लस होगा। जैसे ये ए वन टू है मतलब element present in first row and second column, तो जब इसको ये दोनों को सम करेंगे तो वन और टू थ्री आ जाएगा, तो ऑड नंबर हो जाएगा। तो अगर ऑड आ जाए तो माइनस होगा, इवन आ जाए तो प्लस हो जाएगा। तो ये वन वन है तो टू आएगा इसलिए प्लस हो गया। ये वन टू है तो वन प्लस टू थ्री हो जाएगा, तो ऑड नंबर है तो ये माइनस हो जाएगा। वन थ्री वन और थ्री फोर हो गया तो इवन नंबर है मतलब सम संख्या है तो ये प्लस हो गया। तो यहाँ जो कोफिशिएंट है उसके सम करके हम लोग को देखना है कि हमारा जो इवन नंबर आ रहा है या ऑड नंबर आ रहा है, उसके बेसिस पर ये प्लस माइनस साइन डिसाइड होगा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है determinant को जब हम लोग एक्सपेंड करते हैं तो उस समय ध्यान रखना है कि एलिमेंट का पोजीशन समझना है और पोजीशन में जो रो और कॉलम्स के जो वैल्यूज़ आएंगे उसको सम करके डिसाइड करना है कि इवन आ रहा है या ऑड आ रहा है। इवन आ रहा है तो प्लस का साइन, ऑड आ रहा है तो माइनस का साइन। तो ये अगर समझ में आ गया तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। अब हम लोग एग्जाम्पल समझते हैं। जैसे अब, अब इसका determinant निकालना है हम लोग को, ये जो matrix है इसका determinant निकालना है हम लोग को, तो ये लिख दिए। उसके बाद ये ध्यान रखना है कि determinant can be expand by any one row और एनी वन कॉलम्स। किसी भी, जैसे इस रो से एक्सपेंड कर सकते हैं या फिर इस रो से एक्सपेंड कर सकते हैं या इस रो से एक्सपेंड कर सकते हैं या इस कॉलम से या इस कॉलम से या इस कॉलम से, किसी भी एक रो या किसी भी एक कॉलम से determinant को एक्सपेंड किया जा सकता है। तो हम लोग फर्स्ट रो से समझते हैं किस तरीके से एक्सपेंड करेंगे। तो फर्स्ट रो में हमारा ये सारा एलिमेंट्स है। तो हम लोग पहला तो साइन देखना है कि यहाँ पर पोजीशन वन वन है मतलब इवन नंबर है तो प्लस लिख दिए। और ये जो पहला एलिमेंट्स को बाहर रखना है ए वन वन, उसके बाद यहाँ से वर्टिकल और ये वर्टिकल और ये हॉरिजॉन्टल, ये दो को वर्टिकल हॉरिजॉन्टल के को हटाकर जो बचेगा तो ये A two two, A two three, A three, A three three, तो यहाँ पर ये लिख दिए वैल्यू। उसी तरीके से सेकेंड एलिमेंट में साइन क्या होगा पहले वो लिख दिए, वन और टू ऑड नंबर है तो माइनस आ गया ए वन टू। फिर जो ये ए वन टू है वहाँ से वर्टिकल देखना है और यहाँ से हॉरिजॉन्टल देखना है। तो हमारे पास ये एक दो तीन चार एलिमेंट्स दिखेंगे, तो ए वन टू के साथ इसको लिख दिए। फिर नेक्स्ट जो थर्ड एलिमेंट है, साइन चूँकि वन और थ्री फोर हो जाएगा इवन नंबर, तो प्लस ही होगा ए वन थ्री। तो जब ए वन थ्री से हम लोग वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल, जैसे ये हमारा वर्टिकल हो गया, ये ध्यान रखना वर्टिकल हॉरिजॉन्टल और ये वर्टिकल और ये हॉरिजॉन्टल को ऐसे एलिमिनेट करना है, तो हमारा A two one A two two A three one A three two ये बचेगा। उसके बाद ये टू बाई टू का determinant को तो हम लोग एक्सपेंड कर ही सकते हैं, ए वन वन और ये ऐसे डायगोनल को मल्टीप्लाई कर दिए, बीच में माइनस, फिर ये डायगोनल मल्टीप्लाई हो गया, फिर ये डायगोनल और फिर ये डायगोनल, तो इस तरीके से। फिर उसके बाद ये जनरल एक्सपेंशन समझ में आ गया, तो वैल्यू कुछ भी रहेगा तो इसी तरीके से एक्सपेंड करेंगे। जैसे एक एग्जांपल समझते हैं, similarly we can expand by any other row. जैसे एग्जांपल ये बी matrix है one two zero zero one one two one three, तो इसमें बोला गया determinant निकालिए। तो हम लोग फर्स्ट रो से एक्सपेंड करना चाहते हैं, तो फर्स्ट रो में हम लोग को इस रो से एक्सपेंड करना चाहते हैं। तो ये हमारा पोजीशन क्या है, पोजीशन ज़रूरी है, हमारा फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम है, मतलब रो और कॉलम को सम करेंगे तो इवन नंबर आएगा, तो इसलिए प्लस साइन हो गया। फिर यहाँ का जो एलिमेंट वन है इसको यहाँ वन लिख दिए। फिर ये वर्टिकल जो एलिमेंट वन लिखे वहाँ से वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल को देखना है। फिर ये वन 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 थ्री आ गया, ठीक है। फिर दूसरा एलिमेंट हमारा, इसका पोजीशन क्या है हमारा फर्स्ट रो सेकेंड कॉलम, तो हमारा वन और टू थ्री हो जाएगा ऑड नंबर, इसलिए साइन यहाँ माइनस लिख दिए और टू यहाँ पर ये टू लिख दिए। उसके बाद ये टू से वर्टिकल और फिर ये हॉरिजॉन्टल को गायब करेंगे तो ये हमारा जीरो वन टू थ्री दिखेगा। अब ये थर्ड जो है जीरो लिखे, जीरो का पोजीशन हमारा फर्स्ट रो थर्ड कॉलम है, तो इवन नंबर आ जाएगा वन और थ्री फोर हो जाएंगे तो प्लस जीरो, और ये वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल जैसे एलिमिनेट करेंगे तो जीरो वन टू वन आएगा। तो फिर एक्सपेंड करेंगे, जीरो वाले को तो करने की ज़रूरत नहीं, ये जीरो ही हो जाएगा। और ये प्लस वन और टू बाई टू को one into three minus one into one लिख दिए, फिर minus two zero into three minus one into two, zero वाले को भी लिख दिए। तो इस तरीके से फिर सिंप्लीफाई करके वैल्यू प्लस सिक्स आ जाएगा। इसी तरीके से अगर हम सेकेंड रो से एक्सपेंड करना चाहते हैं, सेकेंड रो से हम, हम लोग चाहते हैं कि इस रो से एक्सपेंड करें, तो इसका पोजीशन हमारा first row first second row first column है, फिर ऑड नंबर, फिर इसका position second row second column है, तो यहाँ माइनस आएगा, यहाँ प्लस आएगा, first second row third column है तो यहाँ माइनस आएगा। तो इस तरीके से फिर वहाँ पर एक्सपेंड करेंगे तो फिर हमारा कुछ वैल्यूज फिर प्लस सिक्स आ गया। मतलब हम लोगों को समझ में आ गया कि चाहे हम फर्स्ट रो से करें या फर्स्ट सेकेंड रो से करें, वैल्यूज़ जो है सेम आएंगे। मतलब किसी भी एक determinant का वैल्यूज़ जो है एक्सपेंड करने के बाद वैल्यू सेम रहेगा। तो एक होमवर्क में आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हो, जो जो matrix भी दिया गया उसका determinant को आप थर्ड रो फर्स्ट सेकंड और थर्ड कॉलम से निकाल के देख सकते हो कि प्लस सिक्स आ रहा है कि नहीं, तो उससे आपको प्रैक्टिस हो जाएगा। अब बताने वाले Inverse matrix. अगर कोई matrix ए गिवन matrix है तो ए के ऊपर जो माइनस वन लिखा हुआ है तो इसको हम लोग कहते हैं इसको inverse of given matrix A, A की पावर माइनस वन। और फॉर्मूला जो होता है ए इनवर्स बराबर adjoint A but divide by determinant of A. ये क्वेश्चन नंबर वन। और इसमें दो कंडीशन ध्यान रखना है कि यदि determinant ऑफ ए का वैल्यू ज़ीरो है तो इनवर्स एग्जिस्ट करेगा ही नहीं। तो पहले determinant ही निकाल के देखना है कि अगर determinant ज़ीरो नहीं है तो आगे फिर बढ़ना है इनवर्स निकालने के लिए, और नहीं अगर ज़ीरो आ गया तो डायरेक्टली लिख देना है कि ए इनवर्स नॉट एग्जिस्ट। तो ये ध्यान रखना है कि तो इनवर्स एग्जिस्ट होगा यदि determinant of A not equal to zero, और determinant ऑफ ए जीरो होगा तो ए इनवर्स नॉट एग्जिस्ट होगा। तो अब यहाँ से समझते हैं हम लोग ए, ये ए डी जे ए मतलब एडजॉइंट ऑफ गिवन matrix है, जो कि प्रीवियस लेक्चर्स में बताए हुए हैं कि किसी भी matrix का किस तरीके से adjoint matrix फाइंड आउट करते हैं। तो पिछले जो लेक्चर्स हैं उसको आप देख के समझ सकते हो। तो अब अब हम लोग को adjoint matrix भी निकालने आता है, determinant भी आता है। तो फिर सिंपल दोनों अलग अलग निकाल के फिर उसको बिठा देंगे। जैसे एग्जांपल हम ये लेते हैं, जैसे एग्जांपल नंबर वन, ए एक matrix है टू बाय टू का, इसका इन्वर्स निकालना है। तो A inverse adjoint A by determinant of A हो गया। और शॉर्ट ट्रिक्स हम लोग को टू बाय टू का तो शॉर्ट ट्रिक्स पता ही है कि प्रिंसिपल डायगोनल एलिमेंट्स जो होते हैं वो इंटरचेंज कर जाते हैं, ये फोर ये फोर यहाँ आ गया। और सेकेंडरी डायगोनल है उसमें साइन चेंज हो जाता है, तो माइनस सिक्स माइनस टू। तो एडजॉइंट ए तो वैसे ही short trick two by two का निकाल दिए, बाकी आप लोगों को प्रीवियस लेक्चर्स में बताया गया बताया गया तो वैसे भी निकाल के देख सकते हो। और determinant ऑफ ए का simple four into four minus six into two करेंगे तो फोर आ जाएगा। तो ए इनवर्स बराबर हमारा एडजॉइंट ए, ये ऊपर का वैल्यू हो गया, determinant का वैल्यू फोर आ गया। matrix में एक प्रॉपर्टी होता है कि जो भी नंबर्स बाहर में मल्टीप्लाई हो वो अंदर के सारे नंबर से मल्टीप्लाई हो जाते हैं, या फिर जो नंबर पूरे matrix से डिवाइड हो वो सारे अंदर के नंबर से डिवाइड हो जाते थे। फोर डिवाइडेड में तो हर एक नंबर जो four minus six minus two four सबके नीचे फोर फोर लिख दिए, डिवाइड कर दिए, और उसके बाद इसको सिंप्लीफाई कर दिए one minus three by two minus, ये इसका आंसर आ गया। और दो क्वेश्चंस प्रैक्टिस के लिए दिए जा रहे हैं। ये हमारा एक matrix है, इनवर्स ए निकालिए, दूसरा matrix ये है, इसका ए इनवर्स निकालिए।
तो इन्वर्स निकालने से determinant का और adjoint matrix का कॉन्सेप्ट का यूज होगा। और आंसर्स जो है आप वेरीफाई कर सकते हो। क्वेश्चन वन का आंसर ये है, क्वेश्चन टू का आंसर है। और आप सजेशन भेज सकते हो अगर आपको और समझने में प्रॉब्लम्स आ रही है तो आप कमेंट कर सकते हो, तो फिर उसके अनुसार आपके डाउट्स को क्लियर करने का पूरा कोशिश करेंगे। Thank you.